मैं तो भाई फ्लिपकार्ट से लेने से पहले अब बहुत सोचूँगी, खास करके ऐसे टेक्निकल चीज़ें, ताकि मेरे पैसे बर्बाद ना हो। हे एवरीवन, नमस्ते, welcome and welcome back to my channel. Hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। सो गाइज, आज जो प्रोडक्ट मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ, सबसे पहले तो मैं बता दूँ ये मैंने मिंत्रा से ऑर्डर किया है एंड मिंत्रा से मैं काफ़ी ज़्यादा शॉपिंग करती हूँ क्योंकि मुझे काफ़ी अच्छा लगता है उनका जो प्रोडक्ट होता है, उसका प्राइस बोलो, उसका क्वालिटी बोलो, मुझे बाकी ऐप से काफ़ी ज़्यादा पसंद आता है, इसलिए मैं मिंत्रा से ज़्यादा ऑर्डर करती हूँ। सो इस बार भी मैंने एक epilator ऑर्डर किया था मिंत्रा से, आज उसका रिव्यू करेंगे। अनबॉक्सिंग मैंने कर लिया है एंड इसको मैंने यूज़ भी कर लिया है एक बार, ताकि मैं आप लोगों को अच्छे से बता पाऊँ कि एक कैसा प्रोडक्ट है। सो मैंने एक बार यूज़ किया है ऑनेस्टली, बट ये कितना अच्छा प्रोडक्ट है, आपको लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, ये सब डिटेल मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी। सो होप ये वीडियो आप लोग के लिए हेल्पफुल रहेगा। एंड इससे पहले भी मैंने एक epilator लिया था जो कि फ्लिपकार्ट से मैंने ऑर्डर किया था एंड उसका वीडियो भी मैंने डाला हुआ है। सो अगर आप देखना चाहते हो वो वीडियो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक आपको मिल जाएगा, आप चेक कर सकते हो। एंड उसके बारे में भी कुछ बातें मैं आप लोग के साथ शेयर करना चाहती हूँ। सो चलिए फटाफट से वीडियो स्टार्ट करते हैं। बट वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो लोग मेरे चैनल पे नए आए हो वो चैनल को ज़रूर subscribe कर दीजिए, साथ में जो बेल आइकन है उसको भी क्लिक कर दीजिए ताकि अपडेट्स आप लोग को मिलता रहे time to time. And yeah let's start it. तो गाइस सबसे पहले मैं बात कर लेती हूँ जो मेरा पुराना epilator था एंड ये था Braun ब्रांड का, जो कि मैंने फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किया था क्योंकि काफ़ी अच्छा सेल चल रहा था उस टाइम। लगभग एक से डेढ़ साल पहले की बात है, मैंने ऑर्डर किया था एंड उस टाइम मैंने वीडियो भी डाला था। ये epilator जो है गाइज मुझे इतना अच्छा लगा, इसको यूज़ करने के बाद भी इतना अच्छा लगा, इतना स्मूथली ये हेयर रिमूव करता है। बट अभी रिसेंटली इसका कुछ इंटरनल इशू हुआ है जिस वजह से ये बिल्कुल भी काम नहीं कर रहा है। तो मैं एक बार आप लोगों को दिखा देती हूँ कि क्या इशू हो रहा है। मैं इसको ऑन कर रही हूँ। सो आप यहाँ पे देख सकते हो बिल्कुल भी नहीं चल रहा है ये। काफ़ी टाइम फ्लिपकार्ट पे जो कस्टमर केयर है वहाँ पे मैंने कांटेक्ट करने की कोशिश की, उन्होंने कुछ प्रोसेस मुझे बताया तो मैंने वो फॉलो किया। मेन जो Braun कंपनी है वहाँ पे कांटेक्ट करना था कुछ लिंक के थ्रू, बट मेरा जो प्रोसेस है वो वहाँ पे ही अटक रहा है हर टाइम। मतलब जो सर्विस वो लोग प्रोवाइड कर रहे हैं वो मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगा। वहाँ से कोई रिस्पांस नहीं आ रहा है, मुझे कुछ नहीं मिल रहा है कि मैं उनके साथ कांटेक्ट कर पाऊँ, उनको मेरा इशू बता पाऊँ। इसका टू इयर्स का वारंटी है, टू इयर्स के अंदर अगर कोई इंटरनल इशू होता है आप इसको ठीक करा सकते हो, वो लोग सर्विस प्रोवाइड करते हैं। बट मेरे यहाँ से, मैं जहाँ पे रहती हूँ वहाँ से ये नहीं हो रहा है एंड ये चीज़ मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा है, जिस वजह से मुझे एक और epilator ऑर्डर करना पड़ा। ये वेट एंड ड्राई epilator है, बहुत अच्छा काम करता है, मतलब मैं इसकी फ़ैन हूँ। बट जो सर्विस प्रोवाइड करना था वो ये लोग प्रोवाइड नहीं कर रहे हैं। मेरा वारंटी है फिर भी वो लोग आ, पता नहीं क्या कर रहे हैं मुझे तो समझ नहीं आ रहा। सो, मैं ये बोलना चाहती हूँ वीडियो में कि जो लोग फ्लिपकार्ट से ले रहे हो वो लोग थोड़ा इस चीज़ पे ध्यान रखें क्योंकि इसमें मैंने काफ़ी स्पेंड किया है मनी। इसका प्राइस आई थिंक छः सात हज़ार रुपये होगा। सो, ऑफ़र में लिया था मुझे कम प्राइस में मिला था बट स्टिल बहुत लोग ऐसे हैं कि वारंटी देख के थोड़ा महंगा ले लेते हैं। उसके बाद अगर आपको सर्विस ठीक से प्रोवाइड नहीं किया जाएगा उस टाइम पे दिक्कत आ जाती है एंड आप परेशान हो जाते हो। मैं तो मुझे ये इतना अच्छा लगा मुझे लगा ये ठीक हो जाएगा बट ये ठीक नहीं हुआ है क्योंकि इसका कोई मतलब शॉप भी नहीं है जहाँ पे जाके मैं इसको ठीक करवा पाऊँ। सो ये चीज़ मेरे साथ हुआ है। आई होप आप लोग थोड़ा सा ध्यान रखें ख़रीदने से पहले। मैं तो भाई फ्लिपकार्ट से लेने से पहले अब बहुत सोचूंगी ख़ास करके ऐसे टेक्निकल चीज़ें ताकि मेरे पैसे बर्बाद ना हो क्योंकि यहाँ पे मैंने इसको इसीलिए लिया था ताकि दो साल में अगर कोई प्रॉब्लम हो तो मैं उसको वारंटी के थ्रू इसको ठीक करवा पाऊँ। बट यहाँ पे ऐसा हो रहा है कि मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है प्रोसेस आधा होके फिर ख़त्म हो जा रहा है आधा होके ख़त्म हो जा रहा है। सो ये चीज़ मुझे बहुत ही ज़्यादा डिसअपॉइंट किया है। बाकी अगर आप शॉप से ले रहे हो आप यहाँ पे है तो मैं बोलूँगी ब्राउन का ये Epilator बहुत ही अच्छा है आपको डिस्काउंट में अगर मिलता है आप आग बंद करके ले लो। वेट एंड ड्राई का है थोड़ा सा महंगा है बट बहुत ही प्यारा Epilator है। सो गाइज ये है प्रोडक्ट है कुछ पैकेजिंग इसके अंदर है हमारा प्रोडक्ट। ये है हैवेल्स का Epilator. इसका प्राइस ज़्यादा नहीं है मैंने इसको फिफ्टीन हंड्रेड समथिंग में लिया है एंड आई थिंक अभी इसका प्राइस दो हज़ार समथिंग हो गया है बट मुझे अच्छा डील लगा सो मैंने ये ले लिया है एंड मेरा पुराना वाला Epilator ख़राब हो गया है जिस वजह से मुझे ये लेना पड़ा। सो, चलिए अभी इसको खोलते हैं। इसको वैसे मैंने खोल लिया है इसके साथ मैं दिखा देती हूँ आपको वारंटी कार्ड भी मिल जाता है। दो साल का वारंटी दे रखा है यहाँ पे होम सर्विस भी अवेलेबल है यहाँ पे आपको लिखा हुआ मिल जाएगा। फोकस नहीं कर पा रहा camera with in twenty four hours ठीक है जिनके यहाँ पे है हैवेल्स का उनके यहाँ पे होम सर्विस हो जाएगा ट्वेंटी फोर आवर्स के अंदर एंड टू इयर्स का वारंटी यहाँ पे दे रखा है। चलिए अभी आगे बढ़ते हैं प्रोडक्ट आपको दिखाते हैं। सबसे पहले मैं इसका जो कैप है वो दिखा देती हूँ। कुछ इस तरीके से पैकेट में अलग कैप मतलब इसका दो कैप है। सो ये दूसरा वाला कैप है आपको बिकनी एरिया या फिर अंडर आर्म्स वगैरह जब आप करोगे तब आपको ये यूज़ करना है मतलब अपने अपने पेन के हिसाब से आप इसको यूज़ कर सकते हो बेसिकली। सो ये है एक जो कि पैकेट में आया है। दूसरा जो है वो है इसका चार्जर। ये काफ़ी लंबा है सो आप आराम से इसको दूर भी रख के चार्ज कर सकते हो। ये किसी भी चार्जर पे आप यूज़ कर सकते हो एंड चार्ज कर सकते हो अपना Epilator. सो या ये कुछ इस तरीके का है वाइट कलर में। उसी के साथ आपको मिल जाता है एक बहुत ही प्यारा सा शाइनी ग्रे कलर का लाइट ग्रे कलर का एक बैग बेसिकली पाउच है ये। बैग का क्वालिटी अच्छा है मुझे काफ़ी पसंद आया ये चीज़। कलर बहुत प्यारा है इसका light grey colour I love this colour. And इस पर आप ये प्रोडक्ट कैरी कर सकते हो इजीली। उसी के साथ आपको एक और चीज़ मिल जाता है, वो है छोटा सा ब्रश, इस तरीके का बहुत ही क्यूट सा ब्रश जो कि हर एक एपिलेटर के साथ आपको मिलता है। लास्ट में आपका आता है मेन प्रोडक्ट, कुछ इस तरीके का। ये है हैवेल्स का, यहाँ पे आपको लोगो मिल जाता है। एंड ये कैप मुझे काफ़ी प्रिटी सा लगा। सो आप देख सकते हो कुछ इस तरीके का इसका जो कैप है बहुत ही प्यारा है। ऐसा मैंने कोई भी एपिलेटर पे नहीं देखा है इस तरीके का, बट इस पे दिया गया है। मेन प्रोडक्ट पे आते हैं, ये है प्रोडक्ट एंड कलर कॉम्बिनेशन की बात करूँ, मुझे बहुत ही ज़्यादा प्रिटी लगा, बहुत ही क्लासी, बहुत ही सोवर सा एक कलर कॉम्बिनेशन है। एंड इसको कैसे खोलते हैं वो भी मैं आपको दिखाती हूँ। सबसे पहले यहाँ पे साइड पे आप देख सकते हो इस तरीके से करना है एंड फिर ये इजीली खुल जाता है। हार्ड बिल्कुल नहीं है, बहुत ही सॉफ्टली आपको इसको ऐसे प्रेस करना होता है एंड ये खुल जाता है। सेकंड जो चीज़ है ये वाला कैप, जबकि कैप दे रखा है दो, अगर आपको वो यूज़ करना है तो इसको क्या करना है, हल्का सा यहाँ से ऐसे उठाना है, दो जगह से लगा हुआ होता है। सो यहाँ पे भी आपको इसको कुछ इस तरीके से इसको खोलना होता है। सो, मुश्किल मुझे ये खोलने में लगा है। आप चाहो तो इसको ब्रश से साफ कर सकते हो कुछ इस तरीके से। इसका जो डिज़ाइन है ये थोड़ा सा आप देख सकते हो, ये नाव जैसा बना हुआ, ऊपर से कम इसका स्पेस है, नीचे से थोड़ा ज़्यादा है। सो, um, ऐसा मैंने बाकी जो एपिलेटर है उस पर पूरा ऐसे सीधा रहते हुए देखा है, बट इस पर थोड़ा नाव शेप का बना हुआ है। <laughs> सो, मुझे ये भी काफ़ी अच्छा लगा। इसका कैप कैसे लगता है वो भी मैं आपको दिखा देती हूँ। तो ऐसे रख के फिर आपको यहाँ पे देखना है कि एरो साइन कहाँ पे है दोनों के, इसके यहाँ पे है, इसके यहाँ पे आपको दिखने को मिलेगा, वाइट कलर का है। सो इनको फिर यहाँ पे ऐसे आप लगा सकते हो। अगर ये एरो साइन आप नोटिस नहीं करोगे तो ये लगेगा नहीं। सो ये चीज़ आप ध्यान रखिए, सिर्फ इस पे नहीं, आप जब इस पे भी लगा रहे हो, इस पे भी आप देखिए एक एरो साइन दे रखा है एंड यहाँ पे भी दे रखा है, ठीक है। सो वही दोनों साइन को आपको जस्ट ऐसे प्रेस करना है एंड लगा लेना है, इजीली लग जाता है। उसके बाद हम इसको ऑन करते हैं। इसका दो स्पीड मोड है, एक लो एक हाई। तो सबसे पहले हम पहला वाला जो मोड है वो ऑन करेंगे। हल्के से इसको ऊपर दबाना है, बहुत ही हल्के से, ये पूरा ऊपर नहीं उठना चाहिए, बहुत हल्के से इसको ऊपर की तरफ देते हैं। तो मेरे हैंड पे बहुत सारे छोटे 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 बाल हैं एंड बड़े बड़े भी बाल हैं, छोटे भी बाल हैं। सो हैंड पे अप्लाई करके देखते हैं कि ये कितना अच्छा काम करता है। उसके बाद मैं आपको बताती हूँ कि ये प्रोडक्ट कितना अच्छा है, आपको लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए, बट पहले ट्राई करते हैं।
यहाँ पे आप देख सकते हो आगे के जो बाल है वो बहुत ही छोटे छोटे हैं, दिख भी नहीं रहे हैं, बट है छोटे छोटे बाल है, वो भी मैं निकाल रही हूँ। एंड थोड़ा ऊपर आप देख सकते हो लंबे लंबे बाल है। सो, यहाँ पे आपको अच्छे से समझ में आएगा कि ये कितना अच्छा काम करता है। मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ अभी एंड देख सकते हो आप बहुत ही अच्छे से ये रिमूव कर रहा है। थोड़ा टाइम लग रहा है, बार बार अप्लाई करना पड़ रहा है एक जगह पे, बट रिमूव काफ़ी अच्छे से कर रहा है, मुझे अच्छा लगा। एंड पेन भी मुझे काफ़ी कम फील हो रहा है बाकी epilator के अकॉर्डिंग। सो, यहाँ पे मेरा जो हेयर है वो रिमूव हो गया है एंड रिज़ल्ट आप देख सकते हो।
सो गाइज़ आपने देखा कि ये किस तरीके से काम करता है। चलिए अभी बात कर लेते हैं प्रोडक्ट के बारे में। इसका जो चार्जिंग टाइम है वो है 2.5 आवर्स एंड ये चलता है ओनली 30 मिनट्स। इसमें मैं एक चीज़ बोलना चाहूँगी कि आपको लग रहा होगा कि यार इतना टाइम चार्ज देना पड़ेगा एंड इतना कम टाइम में चलेगा। मैंने जो epilator लिया था Braun का, वो उस पर आपको 45 मिनट्स आपको चार्ज देना पड़ता था। 45 मिनट चार्ज होके तो आई थिंक 30 मिनट्स तक ये चल जाता है। सो, कुछ इस तरीके का था, लेकिन उसका जो प्राइस है वो आप देख लेना वेबसाइट पे, काफ़ी हाई प्राइस है उसका। अगर मैं कम प्राइस में आप दो हज़ार के अंदर या फिर ढाई हज़ार के अंदर आप कुछ प्रोडक्ट ले रहे हो तो कुछ चीज़ें तो यार थोड़ा एडजस्ट करना पड़ेगा, ठीक है। सो मुझे ऐसा लगता है कि अगर ये प्रोडक्ट मैंने इतने कम प्राइस में लिया है तो कुछ चीज़ों को मुझे कॉम्प्रोमाइज़ करना ज़रूरी है। ये जब मैं यूज़ कर रही थी, जो बाकी epilator मैं यूज़ कर रही थी ना, ऑनेस्टली बताओ उससे बहुत ही कम पेन मुझे फील हुआ, जबकि मेरे जो हेयर है वो काफ़ी लंबे हो गए थे। उसके बावजूद भी जितना पेन मुझे पहले जो epilator यूज़ करती थी उस टाइम फील होता था, उससे थोड़ा सा कम मुझे फील हुआ है ये यूज़ करके। ऐसा नहीं है कि मैं यूज़ टू हो गई हूँ इसलिए कम फील हुआ है, नहीं, मैं जो पहला वाला मेरा epilator था वो अगर मैं यूज़ करती तो मैं ऐसा वाला फेस हो जाता है मेरा, तो मतलब बहुत दर्द होता है अगर बाल लंबे हो जाते हैं ज़्यादा तो। बट ये जो प्रोडक्ट है इससे मुझे वो वाला फेस बनाना नहीं पड़ा है, मैं इजीली कर रही थी। मतलब दर्द तो होता ही है epilator यूज़ करते हुए, बट फिर भी ये दर्द भी मुझे मतलब मैं सह सह पा रही हूँ, वैसा वाला दर्द है। सो, मैं बोलूँगी कि अगर पेन की बात करूँ तो ये epilator मुझे बाकी epilator से कम पेन फील करवाया है। सेकेंडली ये वर्क कितना अच्छा करता है। सो, मैं बोलूँगी कि आप जो 6000 7000 वाला epilator है अगर आप यूज़ कर चुके हो तो आप ये प्रोडक्ट लेके सेटिस्फाइड नहीं हो सकते, क्योंकि ये थोड़ा स्लो काम करता है, ठीक है? दो तीन हेयर आपका रह ही जाता है। ये बार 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 इसको चलाने के बाद ये निकलता है। तो कुछ ऐसा वाला सीन भी होता है इसके साथ। बाकी जो हाई रेंज का एपिलेटर है वो अगर आप यूज़ करते हो तो एकदम से मतलब एक ही बार में वो बहुत ही अच्छे से क्लीन कर देता है। जो सॉफ्टनेस आपको मिलता था स्किन पे वो वाला फील नहीं देता है। हल्का सा आपको लगता है कि हाँ यहाँ पे थोड़ा हेयर रह गया। मैंने बहुत पहले एक एपिलेटर यूज़ किया था जो कि चार्जिंग वाला नहीं था। एंड उसमें भी वैसा वाला, वो फिलिप्स का मैंने लिया था, उसमें भी वैसा वाला ही फील आया था मुझे जैसा इसके साथ आ रहा है। बाकी जो ब्राउन का एपिलेटर है वो एपिलेटर बहुत अच्छा है बट सर्विस उनका बिल्कुल अच्छा नहीं है। सो um, मैं बोलूँगी कि ये एपिलेटर अच्छा खासा काम कर लेता है। बहुत अच्छा मैं नहीं बोल सकती क्योंकि बहुत अच्छा जो एपिलेटर है वो मैंने यूज़ किया है, बट मैं बोलूँगी कि अच्छा खासा काम करता है। सो, या ये कुछ इसका नेगेटिव साइड है जो मैंने आपको बताया है। जो पॉजिटिव इसका साइड है वो भी मैं आपको बता देती हूँ ताकि आपको आइडिया हो जाए कि ये प्रोडक्ट आपको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। तो इसका जो पॉजिटिव साइड है वो ये है, काफ़ी कम रेंज में आपको मिल रहा है ये प्रोडक्ट एपिलेटर। सेकेंडली ये चार्जेबल है, वेट एंड ड्राई बिल्कुल नहीं है ये प्रोडक्ट, ये सिर्फ ड्राई में आप अप्लाई कर सकते हो। ये चार्जिंग वाला भी है, सो, जिसका मतलब ये है कि ये ट्रैवल फ्रेंडली प्रोडक्ट, आप कहीं पे भी इसको लेके जाओ इसको यूज़ कर सकते हो। लाइट भी चली जाए फिर भी ये काम करेगा। थर्टी मिनट्स तक ही ये चलता है तो ये चल जाएगा थर्टी मिनट्स। नेक्स्ट है इसका डिज़ाइन कितना प्यारा है, अप्लाई करने में बहुत आसानी होती है, बहुत इजीली आप इसको अप्लाई कर सकते हो। एंड मुझे तो काफ़ी अच्छा लगा इसका जो कैप वगैरह दे रखा है। कुछ कैप ऐसे होते हैं जो दिक्कत करते हैं ना यूज़ करते हैं टाइम, अरे इधर से नहीं हो रहा उधर से नहीं हो रहा, ये वैसा वाला नहीं है यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे काफ़ी अच्छा खासा गैप दे रखा है, सो ईजी होता है इससे रिमूव करना, ठीक है। सो ये इसका एक और प्लस पॉइंट है। लास्ट जो चीज़ है वो है हैवेल्स का है, मेड इन इंडिया है, वारंटी मिलता है दो साल का, तो कोई भी अगर दिक्कत आए तो आप इसको ले जा सकते हो। अगर आपका जो होम सर्विस है वो नहीं मिल रहा है तो आप शॉप पे जाके भी इसको ठीक करा सकते हो। सो ये कुछ इसका प्लस पॉइंट है जिस वजह से मैं बोलूँगी आप इसके साथ जा सकते हो। बहुत अच्छा प्रोडक्ट तो मैं नहीं बोल सकती, बट ये काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है प्राइस के अकॉर्डिंग। एंड जो लो बजट में एक चार्जेबल एपिलेटर ढूंढ रहे हो एंड अच्छे ब्रांड का ढूंढ रहे हो, मैं बोलूँगी आप इसके साथ जा सकते हो। बाकी जैसा वो काम करता है वो तो आपने देख ही लिया है एंड आपको मैंने बता भी दिया है। सो होप आपको आइडिया लग चुका होगा कि ये जो एपिलेटर है ये कितना अच्छा है, आपको लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए, वो आप लोग डिसाइड करके ले सकते हो। एंड मैं तो बोलूँगी कि कम प्राइस में काफ़ी अच्छा एपिलेटर है ये, आप एक बार ज़रूर ट्राई कर सकते हो क्योंकि इस प्राइस में आपको बहुत अच्छा एपिलेटर मिलेगा। ये आप कभी मत सोचना, ये बहुत ही कम टाइम ऐसा आता है कि ऐसे प्राइस में दो हज़ार तीन हज़ार के अंदर आपको बहुत अच्छा वाला एपिलेटर मिल जा रहा है। बट मैक्सिमम टाइम जो प्राइस रहता है वो इसी तरीके का रहता है। एंड ब्राउन का जो चीज़ मेरे साथ हुआ है वो मैंने आपको बता दिया है, तो उस चीज़ का ध्यान रखिए एंड फिर आप उस रेंज का <laughs> जो एपिलेटर है Braun brand का खास करके वो आप ट्राई कर सकते हो, बहुत ही अच्छा है। अगर आपको लो प्राइस में जाना है एंड अच्छा ब्रांड चाहिए तो आप इसके साथ जा सकते हो, ये भी काफ़ी अच्छा है। डिटेल्स मैंने आपको बता दिया है। सो होप ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा होगा। So guys that's it. I hope ये जो प्रोडक्ट है ये आपको अच्छा लगा होगा। अगर ये प्रोडक्ट आपको लेना है डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे आपको लिंक मिल जाएगा, आप चेक कर सकते हो एंड बाय कर सकते हो। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक comment एंड share करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चैनल को जरूर subscribe कर दीजिए ऐसे यूजफुल वीडियोस देखने के लिए। एंड या मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, take care, bye bye.